मश्कार दोस्तों मैं DRX संतो सिंग अपने YouTube चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ दोस्तों वारतिय संहिताएं भारतिय शगोन सास्त्र यह इतना विशाल है इतना विस्तृत है कि इसका वणन करना कई दिनों तक भी असंभव रहेगा दोस्तों वारतिय शगोन सास्त्र वास्तु सास्त्र सामोद्रिक सास्त्र एवं जोतिस सास्त्र ऐसे कई सास्त्र हैं जो हमें जीव जन्तूं पेड़ पक्षी पशू नदी नाले इत्याद एवं मनुष्य का स्वयम का सरीर एवं विवार भी उसके वारे में ऐसे संकेतों को ऐसे सगुनों को बताते हैं जिने जानकर हम यह बता सकते हैं कि फला मनुष्य का अच्छा वक्त शुरू होने वाला है अथ्वा कव शुरू होने वाला है ये संकेत शुब है अथ्वा अशुब है दोस्तो इनी सीरीज में आज का विशे है दोस्तो वैसे तो मकडी प्राय प्रतेक घर में प्रतेक व्यक्ति ने देखी होगी और घर में मकडी का अथवा मकडी के जाले का लगना दुरवाग्य का संकेत देता है लेकिन फिर भी ये मकडी जिसे खतरनाक समझा जाता है जिसे जहरीला समझा जाता है और इसे बुराई का प्रतीक भी समझा जाता है परंतु यह मकडी भी शुव संकेत देती है जी हाँ दोस्तो इस मकडी के कुछ ऐसे संकेत जिस प्रकार यह दिखाई देने पर अत्यंत ही शुव संकेत देती है या यूं कहें कि शगुन सास्तर के अनुसार मकडी धन लाव से लेकर मृत्यू तक के संकेत देती है तो यह अतिशोक्ती नहीं होगी दोस्तों आज मकडी के उन संकेतों के वारे में हम आज शर्षा करेंगे वैसे तो शगुन सास्त्र में मकडी के इतने संकेत हैं जिने एक वीडियो में बता पाना अतियंत ही कठिन है लेकिन कुछ अबरे हुए कुछ आसान ऐसे संकेत हैं जिनने आज हम अपने इस वीडियो में बताएंगे तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले कमेंट में एक वार जैस्री राम अवश्य लिख दीजिए और देरी ना करते हुए चलते हैं अपने एक वीडियो की ओर दोस्तों आज सोबह जब भोर में आपकी आँखें खुले और आँखें खुलते ही आपको सामने मकड़ी दिखाई देती हैं जो दीवाल पर उपर की तरफ चड़ रही है तो यह एक शुब संकेत समझा जाता है और इसे उन्नती की ओर से देखा जाता है अर्थात यह संकेत होता है कि आप शीगरी अपने जीवन में उन्नती करेंगे नमर दो, सपने में अगर आपको मकडी, दीवाल या किसी ब्रक्ष पर उपर की ओर चड़ते हुए दिखाई देती है अर्थात नीचे से उपर की ओर जाते हुए दिखाई देती है तो भी आप अपने जीवन में उन्नती करेंगे ही करेंगे यह शुब संकेत समझा जाता है नमर तीन, मकडी के जाले में आपको अपने नाम का प्रथम अक्षर दिखता हुआ प्रतीत होता है दोस्तो मकडी के जाले तो आपने देखे ही होंगे और जहां भी जाले देखे होंगे आप उन्हें साफ करने के लिए लालाईत रहते हैं क्योंकि इन्हें शुब नहीं समझा जाता है इन्हें दुर्भागे से जोड़ कर देखा जाता है अब की वार आप देखे है अगर ऐसा होता है कि मकडी के जाले में आपको अपने नाम के प्रथम अक्षर की आकरती दिखाई देती है तो यह अत्यंत ही शुब संकेत समझा जाता है और यह संकेत है एक बहुत बड़े धनलाव का जी हां दोस्तों आपको शीग रही कोई बहुत बढ़ा धनलाव होने वाला है लेकिन इसका अर्थ यह नहीं है कि आप उस जाले को हटाएंगे नहीं जाले को आप हटाईए बिल्कुल हटा दीजिए यह केवन संकेत था जो संकेत आपको मिल चुका है अब आप अपने घर की साफसफाई कीजिए और जाले को भी हटा दीजिए दोस्तों मकडी का जाला दुर्वाक का संकेत है बनाते हुए देखना संकेत नहीं है अर्थात मकडी अगर आपको जाला बनाते हुए दिखाइ देती है तो यह शुब संकेत समझा जाता है और ऐसा माना जाता है कि शीग्र ही आप अपने कार्य छेत्र में सफलता प्राप्त करेंगे और अपने सहयोगियों के द्यारा एवं अन्य लोगों के द्वारा प्रसंसा पाएंगे यानि कि आप अपने कार्य को सफलता पूर्वक सफल होंगे यानि कोई ऐसा कार्यवी जो आपको असंभव लग रहा है आप कोई न कोई बुद्धी, कोई न कोई युक्ती लगा कर आप उसे इस प्रकार से कर लेंगे कि लोग आपसे प्रवावित हुए बिना रहेंगे ही नहीं वे आपकी प्रसंसा करेंगे दोस्तो अगर सपने में आपको मकडी काटती है तो यह शुब संकेत नहीं समझा जाता है ऐसा माना जाता है कि अब आपको रिस्तेदारों से बिचड़ना पड़ेगा अत्वा आपका कोई रिस्तेदार आपसे बिचड़ेगा और आपको आपके रिस्तेदारों के साथ आपके संबंद खराब हो सकते हैं कोई नजदी की रिस्तेदार से आपके संबंद खराब हो सकते हैं दोस्तो और वैसे भी सौपन में ही नहीं अगर मकड़ी normal तरीके से भी आपको काटती है तो वह भी अच्छा नहीं माना जाता उससे आप बीमार हो सकते हैं आपको तकलीफ हो सकती है नमर छे, कई मकडियां आपको एक साथ दिखाई दें दोस्तों अगर आपको एक साथ कई सारी मकडियां दिखाई देती हैं तो यह शुब संकेत नहीं है यह एक अशुब संकेत है और ऐसा माना जाता है कि एक साथ कई सारी मुसीवत हैं अब आपके उपर तूट पड़ेंगे, अथ्वाँ आपके खिलाप चड़ेंत्र कर रहा है, नमर साथ कपड़े पर मकड़ी चड़े दोस्तों अगर आपके कपड़े पर आपके ऊपर मकड़ी चड़ती है तो यह शुब संकेत समझा जाता है ऐसा माना जाता है कि शीगरी आपको नई कपड़ों की प्राप्ती होगी नमर आठ सपने में जाले में पढ़ना दोस्तों अगर आप देखते हैं कि आप सपने में मकड़ी के जाले में फस गई है तो यह शुब संकेत नहीं है यह अशुब संकेत है और इसका अर्थ होता है कि आपके किसी कार्य में वादा उत्पन्न होगी अथवा आप रोगी हो सकत आपके घर में कोई बीमार पड़ सकता है नमर नौ मकड़ी अगर आपको खुद के जाले में ही बदहवासी होकर दोड़ी भागती दिखाई दे दे दोस्तों मकड़ी वैसे तो अपने जाले में ही रहती है और शांती से वैटी है इदर उदर अपना काम करती है लेकिन अगर आपको दिखाई देती है कि अपने ही जाले में बदहवासी दोड़ रही है तो यह शुब संकेत नहीं है अपके परिजनों का आपके घर में आपके मित्रों में से किसी के साथ ऐसी घटना घट सकती है जो मृत्यू की और संकेत करती है अगर आपको भी ऐसा दिखाई देता दोस्तों यह था हमारा आज का वीडियो मकडी के संकेत अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो कृप्याई से लाईक कीजिए शेर कीजिए कमेंट में जय स्री राम अवशल हिए धन्यवाद जय सिया राम